Hello friends, welcome back to Amrita Academy. So in today's video we will discuss about idioms. So क्या होते हैं idioms? मुहावरे। ओके, सो इन्हें इंग्लिश में किस तरह से यूज किया जाता है, हिंदी के मुहावरे जैसे कुछ अलग होते हैं और इंग्लिश के मुहावरे कुछ अलग होते हैं। सो, आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंग्लिश में हम मुहावरों को या फिर idiom को किस तरह से यूज कर सकते हैं। सो, सबसे पहले हमें उसकी डेफिनेशन पता होनी चाहिए, which is an idiom is a group of words that have words, the actual words, the actual words. Means idiom groups words का ऐसा ग्रुप होते हैं जिनका मीनिंग जो होता है वो एक्चुअल वर्ड्स से डिफरेंट होता है। में नहीं आया है, इसमें नहीं आया है इसका मीनिंग, तो हम अच्छे से और एग्जाम्पल्स को देखकर इसे समझ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमने अगर idiom लिया है a piece of cake, तो इसका मीनिंग होता है बहुत आसान। जब कोई चीज़ बहुत इजी होती है, सिंपल होती है, बहुत ही आसान होती है करने में, तो हम उसे कहते हैं a piece of cake. पर यहाँ पर a piece of cake का एक्चुअल मीनिंग होता है जैसे कोई केक का टुकड़ा हो या फिर piece of cake हो। इसका अगर वर्ड वाइज हम देखें तो इसका मीनिंग तो निकल कर यही आता है, बट जैसा कि हमने अभी डेफिनेशन में देखा था कि जो idiom होते हैं उनका मीनिंग जो एक्चुअल वर्ड्स होते हैं उससे हटकर होता है। तो यहाँ पर a piece of cake का मीनिंग होता है बहुत आसान। जब कोई काम हमारे लिए बहुत आसान होता है तो हम उसे बहुत ही ईजिली कर लेते हैं, तो हम किसे कहते हैं, it is a piece of cake for me. Means जिसमें हमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, जिसके लिए हमें बहुत ज़्यादा पसीना भी नहीं बहाना पड़ता है, ऐसे कामों को हम कह सकते हैं it is just a piece of cake for me. हम कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जिससे और क्लियर हो जाएगा। This job interview will be a piece of cake for you. This job interview will be a piece of cake for you means नौकरी के लिए इंटरव्यू तुम्हारे लिए बहुत आसान रहेगा। नौकरी के लिए जो इंटरव्यू तुम दे रहे हो वो तुम्हारे लिए बहुत आसान रहेगा। It will be a piece of cake for you means अगर आपको इसे फ्यूचर टेंस के लिए यूज करना है तो हम कह सकते हैं this job interview will be, आपको piece of cake के पहले will be लगा देना है। So this job interview will be a piece of cake for you. Okay, next example देख लेते हैं। Don't think it's a piece of cake, you will have to study hard to get good grades. Okay, so don't think it's a piece of cake, you will have to study hard to get good grades means ऐसा मत सोचो कि यह आसान काम है, आपको अच्छे ग्रेड्स पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। ओके, सो इस तरह से हमने जब ऐसा कुछ है कि जो हमारे लिए बहुत आसान नहीं है तो हम इसी के लिए इसका भी यूज कर सकते हैं piece of cake का, बस बट यहाँ पर हमें लगाना है don't think. यह मत सोचो कि it's a piece of cake for you means इसे इतना आसान मत समझो। के लिए हम क्या करेंगे, a piece of cake के पहले हम लगा देंगे don't think. Okay, तो यह नेगेटिव सेंस में चला जाएगा जिसका मीनिंग होगा इत, इस काम को इतना आसान मत समझो, इसे पाने के लिए तुम्हें बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। ओके, Now the next example is giving Jenny a makeover was a piece of cake because she is so naturally beautiful. Giving Jenny a makeover was a piece of cake because she is so naturally beautiful. Means Jenny को एक मेकअप देना बहुत आसान था क्योंकि वह स्वाभाविक रूप से बहुत सुंदर है। मीन्स जब कोई व्यक्ति स्वाभाविक रूप से ही बहुत सुंदर होता है तो उसका मेकअप करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है क्योंकि आपको ज़्यादा कुछ करना ही नहीं पड़ता है। So it is just a piece of cake for her. जो मेक ओवर कर रहा है उसके लिए it is just a piece of cake because वो नेचुरली ही इतनी ब्यूटीफुल है कि उन्हें ज़्यादा मेकअप को अप्लाई नहीं करना पड़ रहा है, ज़्यादा हार्डवर्क की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है। तो ऐसा कुछ भी जो आपकी लाइफ में आपको लगता हो कि आपके लिए बहुत आसान है तो आप कह सकते हैं it is a piece of cake for me. और अगर कोई चीज़ आपके लिए कठिन है तो आप कह सकते हैं it is not a piece of cake for me. Okay, या फिर आप किसी को कह सकते हैं don't think that it is a piece of cake, means इसे ऐसा इतना आसान मत समझो। तो इस तरह से आप डिफरेंटली कोई भी जो idiom है उसको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज़ करिए, अपने डे टू डे कॉन्वर्सेशन में उसको ऐड करने की कोशिश करिए ताकि आपकी इंग्लिश जो है वो अट्रैक्टिव बन सके और जब आप जो इडियम्स का यूज़ करेंगे तो उससे इफेक्टिव लगेगी इंग्लिश और जो भी सुनेगा उन्हें भी कुछ नया सीखने को मिलेगा और आपकी इंग्लिश भी ज़रूरत से ज़्यादा मतलब आप इम्प्रूव कर पाएंगे। Okay, so thank you so much for watching this video.
If you like this video, give it a thumbs up by clicking the like button and remember to subscribe this channel by clicking the subscribing button to get my latest lessons right here on YouTube. Happy learning and I will see you in another lesson soon. Till then, bye, take care and have a nice day.